नवस्कार मैं अवदेश मिश्रा आप सब देखते रही हैं भोजपूरी बाते हैं बाते हैं यह सरफेश अपा यह कली में इस तरह के रुद्राख की माला हैं बिसकली क्या है यह बदलावा अवतार जो है यह मेरी फिल्म भाग हिसारी भाग का लुक है और इस फिल्म में मैंने एक पंडित की बेटी का रोल किया है जो खुद भी पुजा पार्ट करवाती है बट शी इस डिफरेंट वो थोड़ी अलग है और क्या अलग है वो तो खेर फिल्म देखने के बात पता चलेगा लेकिन यह जो लुक है यह आप क्या सकते हैं कि आज कल क कि पंडित का लुक यो वाला असल मैंने पीछे देखा कि आप जी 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 बिल्कुल इस फिल्म में मैंने काफी कुछ नया नया ट्राइब ही किया है पहली बार मैं बुलेट चला रही हूं और अभी आपने ऐसा देखा होगा चुकि यह थोड़ा ट्रिकी शॉट है और इसम के बुलेट का ऐसा मतलब रिक की तरह उसको बानकर और यह सब करके यूज़ किया जा रहे है बट नहीं मैंने सही में बुलेट चलाने का शॉट भी दिया है यह आपको फिल्म में दिखेगा तो मैंने अच्छे से बुलेट चलाई है पूरे फिल्म में प्रिक्राइब होग चीज़ें हम लोगों को ध्यान में रखनी पड़ती हैं इसलिए ऐसा हुआ है और इसके पहले भी जब मैंने बुलिट चलाई थी तो मेरा आक्सिडेंट भी हुआ था उसमें मेरी टांगे भी टूटी है और दो महीने इसके लिए मैंने बेड पर इंतिजार भी किया है वापि तो इतना सब कुछ होने के बाद अभी फिर से जब मैं बुलिट पर बैटरी हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कहीं सब कुछ सारे इंतिजाम होने के बाद भी थोड़ा डर लग रहा था लेकिन कोई बात नहीं अजय कब की बात है कैसे दुरगटना होई थी बाई उसमिती सिनहा के साथ बहुत बड़ी दुरगटना हो गई थी बुलिट ही चलाने का शौट था और बेसिकली वो नाइट का शौट था और जो सर्फिस था वो इवन नहीं था तो उस वज़े से बुलिट के साथ ही गिर थी मैं और वो मेरे राइट पाओं पे गिरा था और मेरा राइट पाओं फ्रैक्चर हो गया था तो प्लास्टर लगा कर मुझे रहना पड़ा था लएक महीना तो अच्छा खासा उसके बाद एक लेसल ले लिया कि सारे ये करूंगी काम करूंगी लेकिन गाली चलाने में थोड़े इसी वो रखोंगे एधियात रखोंगी बाख हिसारी भाग मुझे बताए गया है कि स्पोर्स पर खेल पर आदारी तेव फिल्म है बोजपुरी में बेसिकली खेल पर आदारी शायत फिल्मी बहूं बनी है या नहीं बनी है ये पहली फिल्म ऐसी है जो खेल के और सिर्फ मैने नहीं नहीं जासे मेरा पार्ट मैंने बताय कि मैंने भूट मेंनद की है उसी तरीके से खिसारी जी ने भी percent की है और जब आप उनकी story सुनों गे तो वह भी बहुत ही दिल्चस्प और बहुत सारे adventures के साथ मिलेगी आपको तो हम सब ने बहुत मेहनत करके ये फिल्म बनाई है और आज इस फिल्म के शायद मेरा आखरी शडूल है इस फिल्म के साथ तो में भी ये लोग आगे भी शूट कर रहे हैं लेकिन आज मेरा वाइंड अप हो गए इस फिल्म में खेसारी जी के साथ आपकी अखर समय के लाध इतिनी नजर आई जी वैसे आप खुद भी कापी वक्त के बाद पर नजर आएंगी ये आपकी कमई fridge कैसेकते हैं बिल्कूल इस फिल्म को जैसा कि मैंने आपको पहले भी हमारी बात हुई ती तो मैंने कहा था कि मैं कुछ ऐसा ढूंड रही हूँ जिसमें स्मृति सिन्हा के कुछ करने लायक चीजे हो तो येस ये वो फिल्म है जिसमें मुझे कुछ अच्छा करना कुछ डिफरिंट करने को मिल रहा है तो इसलिए ये मेरी कमबाक मुवी कह सकते हैं आप इतने सालों बात जब आप वापस आ रही हैं किसारी कितने बदले हुए नजर आए अपको मेरे लिए तो बिल्कुल भी नहीं बदले हैं हमारी पता नहीं अब वो तो आप उनसे पूछिए मेरे लिए बिल्कुल नहीं बदले हैं जैसे हम पहले मिलते थे, जैसे हम पहले काम क्या करते थे, जितनी अच्छी केंस्ट्री मारी पहले थी, अभी भी उतनी अच्छी है, आप उससे भी अच्छी क्या सकते हैं। इसलिए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हम तीनों फिर से आए हैं और फिर से काम कर रहे हैं। और अजय जी उसके डिरेक्टर हैं, अजय शिवास्तव, तो फिल्म भी लगभग बनके तयार है और बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसकी अधिकतर फिल्म में जो लखनओ में हुई है, नवाबों को शेहर का जाता है। कितनी यादे ताजा करना चाहेंगी इस फिल्म के माधन से? इस फिल्म के साथ यह आप अपना रिस्क खुद ले रहे हैं, तो बाद में आपका पैर ठीक नहीं होगा, तो मुझे मत बोलना। आपका एक बहुत बड़ा समरपड और त्याग है इस फिल्म के साथ जुड़ा है। कह सकते हैं, मैंने अपना खून दिया है इस फिल्म को। इस फिल्म को लेका ओडियन से क्या करना चाहेंगी। ओडियन से तो मेरी यही अपील होगी, प्लीज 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 इस फिल्म को देखें। और थेटर में जाकर देखें। यूट्यूब या किसी डिजिटल चैनल पे देखने कि आवेट ना करें। अटर इस फिल्म को बनाने के लिए अधिन उट्याग की ने बहुत किया है.. खिसारी जी ने भी बहुत क्योंकि ये खेल के उपर है तो उनको भी एक खिलाडी का वो प्ले करना था रोल तो उन्होंने भी बहुत महनत की है हमारे डिरेक्टर प्रोड्यूर्सर्स तो महनत करते ही हैं तो इस फिल्म को आप जितना अच्छे से परदे पर एंजॉय करेंगे उतना अच्छा आप लोगों को शायद है डिजिटल प्लाटफॉर्म पे ना लगे तो इसलिए प्लीज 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 जाए और सिनिमा घरों में जाकर पूरी फैमिली के साथ मूवी देखिए ये मैं हूँ तो आव्वियसली फैमिली मूवी होगी प्लस हमारा ख्याल रखना जो भी जैसे मैंने बताया कि मेरा एक्सिडेंट हुआ था लेकिन प्रोडक्शन हाउस के तरफ से जो मेरा कैर रखा गया जो जिस तरीके से मुझे एक तरह से कहा जाए कि मेरा ख्याल रखे हैं तो तूटे वे पैर के साथ मैं शूट कर रही हूँ ये चीज वो पेन उनको भी उनकी आँखों में भी अच्छा था तो तो ही ऐस ओटेकन सम पेन की चलू ठीक है हम सब मिलकर एक जुट होकर हमने एंपनाई तो यह चीज मुझे बहुत अच्छी लगी तो यह चीज मुझे बहुत अच्छी लगी तो फिस तब आइक बैल आइकन और यूट्यूब अड डूब यूट आपडें झाल